Atal Bihari Vajpayee a man for all season में वरिष्ठ पत्रकार किंगशुक नाग ने लिखा है कि एक बार जब ब्रिटिश प्रधानमंत्री नेहरू जी से मिलने भारत आए तो नेहरू जी ने atalbhiharivajpayee से भी उनकी मुलाकात कराई और ये कहा कि इनसे मिलिए, ये विपक्ष के उभरते हुए युवा नेता हैं, हमेशा मेरी आलोचना करते हैं, लेकिन मैं इनमें भविष्य की कई संभावनाएं देखता हूं।
नेहरू जी के बाद इंदिरा युग आया। सत्ता के सामने विपक्ष जब बौना हो रहा था, atalbhiharivajpayee तब भी वज्र की तरह सत्ता पक्ष को ललकारते रहे। उन्नीस सौ तिहत्तर में पेट्रोल के दाम बेतहाशा बढ़े तो atalji संसद में बैलगाड़ी लेकर पहुंचे और सत्ता को सड़क पर खड़े होकर चुनौती दी। सत्तर के दशक में केंद्र की सत्ता के खिलाफ विपक्ष एकजुट हो रहा था, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर में जब इंदिरा गांधी ने पाकिस्तान को सबक सिखाया तो atalbhiharivajpayee ने राष्ट्रधर्म निभाने के लिए विपक्ष के दायित्व को समेट लिया और इंदिरा गांधी की भूरी भूरी प्रशंसा की।
उन्होंने पार्लियामेंट में जब ये कहा बांग्लादेश जीत हमारी हो गई, उन्होंने बधाई दी। इंदिरा जी को कहा कि ये खूब लड़ी मर्दानी और खूब लड़ी हैं और उन्होंने देश को झुकने नहीं दिया, सेनाओं को मन बल ऊंचा रखा है, बड़ी वीर क्षत्राणी है।
जनसंघ में तब तक atalji के साथी के तौर पर लालकृष्ण आडवाणी की जोड़ी प्रसिद्ध हो चुकी थी। सत्ता की चुनौतियां बढ़ी तो इंदिरा गांधी ने उन्नीस सौ पचहत्तर में आपातकाल लगा दिया। Atal, आडवाणी समेत अन्य नेता गिरफ्तार कर लिए गए। लोकतंत्र की अवधारणा सत्ता के निरंकुश निर्णय से चोटिल हुई तो राजनेता से अधिक चोट कवि हृदय को पहुंची। जेल में atalji ने अपने अनुभवों को लेकर कई कालजयी कविताएं लिखी।
इमरजेंसी लगी थी, सारा देश एक जेल खाने में बदल दिया गया था, स्वतंत्रताओं का अपहरण हुआ था, बड़ी संख्या में लोग गिरफ्तार किए गए थे, जेलों में बंद किए गए थे। जब एक साल बीत गया तो मैंने एक छोटी सी कविता लिखी। झुलसाता जेठ मास शरद चांदनी उदास, सिसकी भरते सावन का अंतर घट रीत गया, एक बरस बीत गया एक बरस।
अंतर रोए आंख न रोए, धुल जाएंगे स्वप्न सजोए। छलना भरे विश्व में केवल सपना ही तो सच होता है। दूर कहीं कोई रोता है, दूर कहीं कोई रहता है। इस जीवन से मृत्यु भली है। आतंकित जब गली गली है।
मैं भी रोता आस पास जब कोई कहीं नहीं होता है, दूर कहीं कोई रोता है।
उन्नीस सौ सतहत्तर में एकजुट विपक्ष के प्रतिनिधि के तौर पर जनता पार्टी की सरकार बनी तो जनसंघ का जनता पार्टी में विलय हो गया। अटल बिहारी वाजपेयी जनता पार्टी सरकार में विदेश मंत्री बने। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के दौरों और संसदीय प्रणाली का अनुभव होने के नाते उन्हें ये जिम्मेदारी सौंपी गई। बतौर विदेश मंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत का प्रतिनिधित्व किया तो हिंदी में संबोधन करके इतिहास रच दिया। दुनिया के सामने ये नए भारत की नई राजनीति का परिचय था।
वसुधैव कुटुंबकम की परिकल्पना बहुत पुरानी है। भारत में सदा से हमारा इस धारणा में विश्वास रहा है कि सारा संसार एक परिवार है। यहाँ मैं राष्ट्रों की सत्ता और महत्ता के बारे में नहीं सोच रहा हूं।
इस बीच जनता पार्टी की सरकार आंतरिक मतभेदों के चलते गिर गई। राष्ट्रवाद की जमीन पर अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई। प्रथम अधिवेशन में मुंबई में समुद्र के किनारे खड़े होकर अटल बिहारी वाजपेयी ने ये भविष्यवाणी कर दी।
एक हाथ में भारत का संविधान और दूसरे में समता का निशान लेकर मैदान में कूदेंगे और जूझेंगे। हम छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन और संघर्ष से प्रेरणा लेंगे। सामाजिक समता का बिगुल बजाने वाले महात्मा फुले हमारे पथ प्रदर्शक होंगे। भारत के पश्चिमी घाट को मंडित करने वाले महासागर के किनारे खड़े होकर मैं ये भविष्यवाणी करने का साहस करता हूं कि अंधेरा छटेगा, सूरज निकलेगा, कमल खिलेगा।